नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका target with Ajay sir channel में। दोस्तों, आपकी लगातार क्वेरी आ रही थी कि आप यूपी टेट के लिए कोई बुक बताइए या गाइड बताइए। तो हम जब मार्केट में गए तो हमें सबसे अच्छी बुक ये चक्षु प्रकाशन की लगी। इसमें पूरी गाइड दी हुई है और 2 सॉल्व्ड पेपर भी दिए हुए हैं। 1 से 5 तक का बेहद बेहतरीन तरीके से पूरा कंटेंट तैयार हुआ है। हम आपको दिखाते हैं। 1 से 5 तक की ये बेहतरीन बुक है। इसमें हिंदी भाषा, गणित, पर्यावरण अध्ययन, बाल विकास, शिक्षा शास्त्र जो मनोवैज्ञानिकों ने दिए हैं, एक एक तथ्य, एक एक फैक्ट बहुत ही शानदार तरीके से दिया हुआ है। दोस्तों, सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसे ऑफलाइन दुकान से भी परचेज कर सकते हैं और ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। इसका लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। यूपी टेट की ये बेहद ही शानदार बुक हमें बच्चों लगी। आप इसको खरीदिएगा अपने नज़दीकी स्टोर से, ऑनलाइन आप इसको परचेज कर लीजिएगा। बहुत ही बेहतरीन बुक है। अधिगम और अध्यापन जैसे बेहद अच्छे चैप्टर जो हैं थार्नडाइक के अधिगम के, जिससे प्रश्न पटअप होते हैं, वो प्रश्न इसमें सारे हैं और सॉल्व्ड पेपर भी इसमें 2 दिए हुए हैं। बच्चों, आप इसे खरीद लीजिएगा, बेहद बेहतरीन ये गाइड है पूरी। और इसमें हिंदी भाषा, गणित और भाषा अधिगम अध्यापन, इंग्लिश, संस्कृत बहुत ही अच्छे तरीके से सारी चीज़ दी हुई है। ठीक है दोस्तों, तो ये बुक आप परचेज कर लीजिएगा। इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। धन्यवाद।
बच्चों, इनका गाइड के साथ प्रैक्टिस पेपर भी आता है। आप अपनी तैयारी को मजबूती प्रदान करने के लिए आप इनका प्रैक्टिस पेपर भी खरीद सकते हैं, जिससे आपकी तैयारी और बेहतरीन बेस्ट हो जाएगी।
हेलो बच्चों, स्वागत है आपका target with Ajay sir channel में। बच्चों, एक जानकारी निकल के आ रही है तो आपको बता देते हैं। यूपी टेट और सी टेट, सुपर टेट से रिलेटेड हमारे चैनल पर आप लगातार न्यूज़ देखते हैं, देखते चले आ रहे हैं। तो ये एक जानकारी है यूपीटीटी जो कि 2021 का एग्ज़ाम है, 28 नवंबर को होने वाला है, उसके बारे में आज हम बात करेंगे। आज तय होंगे शिक्षक पात्रता परीक्षा केंद्र। जैसा कि आपको दिख रहा है, उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपीटीटी के लिए केंद्र शनिवार को तय किए जाएंगे। इससे पहले उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव ने सभी जिला विद्यालय निरीक्षकों से परीक्षा केंद्र निर्धारित कर सूची मांगी थी। इसमें कुछ जिलों ने आज सूची उपलब्ध कराई, जिसके कारण परीक्षा केंद्रों का निर्धारण अभी नहीं हो सका। इस परीक्षा में शामिल होने के लिए कुल 21,62,000 अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। इसमें प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक स्तर के परीक्षार्थी शामिल हैं। परीक्षा 28 नवंबर को दो पालियों में कराई जाएगी। इसमें 8,10,201 अभ्यर्थी ऐसे हैं जिन्होंने प्राथमिक मतलब 1 से 5 तक वाली जो परीक्षा होती है यूपीटीटी की, उसमें पार्टिसिपेट करेंगे और उच्च प्राथमिक अपर लेवल का जो एग्जाम होता है बाद बाकी उसमें है। ठीक है दोस्तों, तो दोनों स्तर की परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए आवेदन जिन्होंने किया है वो दोनों में बैठेंगे और जिन्होंने एक में किया है वो एक में बैठेंगे।
ठीक है। अगर किसी ने 1 से 5 तक का फॉर्म भरा है तो वो एक पेपर देगा, 2.5 घंटे का जो पेपर होगा जिसमें 150 प्रश्न होंगे। हम इसकी बार बार चर्चा कर चुके हैं, आपको कैसे पढ़ना है क्या पढ़ना है उसके लिए भी बता चुके हैं, ठीक है। और जो मतलब सामाजिक या विज्ञान वर्ग से, गणित वर्ग से हैं, उनके लिए SST का 60 प्रश्न आता है अपर लेवल वाले में, और 30 हिंदी के, 30 इंग्लिश, 30 संस्कृत, ऐसे करके डिवाइडेशन होता है। इसकी हिंदी कंपलसरी सब में होती है। प्राथमिक लेवल का जो पेपर है वो अलग होता है थोड़ा, और अपर लेवल का जो एग्जाम होता है वो थोड़ा सा अलग होता है। आप इसको अच्छे से देख कर जाइए और अपनी पढ़ाई को नियमित व सुचारू रखिए, क्योंकि आपका एग्ज़ाम के आज से कितने दिन बचे हैं बच्चों? 15 दिन बचे हैं। कल संडे हो जाएगा, कल कोई काम नहीं होगा। हो सकता है कि मतलब 1-2 दिन में फिर आपके सोमवार या मंगल में एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएं। एडमिट कार्ड जारी होते ही अपनी पढ़ाई को और धार दे दीजिएगा, क्योंकि आप मान लो पढ़ाई का एक नियम है, आपने बिल्कुल पढ़ाई नहीं की है, लेकिन लास्ट के दिनों में आपने अच्छे से मेहनत की है, परिश्रम किया है, वर्क किया है, तो आपको इसका फल ज़रूर मिलता है, क्योंकि लास्ट वाली मेहनत ही पढ़ाई में अवश्य रंग लेके आती है। बेस तो शुरू की पढ़ाई बनाती है, ये बात ठीक है, लेकिन लास्ट में आप प्रैक्टिस सेट लगाइए, मॉक टेस्ट लगाइए और अच्छे से तैयारी करिए, और बाद बाकी अपने नंबरों को नोट करिए कि मेरा एक प्रैक्टिस सेट में कितना मार्क्स आया, दूसरे में कितना आया, तीसरे में कितना आया। अपनी तारीख लिखिए, उसके आगे डेट लिखिए, अच्छे से चार्ट बनाइए। और मैं फिर बता रहा हूँ कि लॉजिकल फैक्ट वाली चीज़ें हैं उनको अच्छे से देखिए, जो कि मनोवैज्ञानिकों ने दी हैं वो अवधारणा देखिए, कॉन्सेप्ट देखिए, पैडागोजिकल वाले प्रश्न देखिए। कुछ बाहर नहीं है, 90 प्रश्न लाना बहुत ही आसान है, क्योंकि आपको जो समय मिलेगा वो 2 घंटा 30 मिनट का मिलेगा। ये समय कम नहीं होता है, आपको और बैठे रहना पड़ेगा अपर लेवल वाले जो एग्ज़ाम में, क्योंकि उसमें सारा पढ़ने वाला होता है, आता है तो ठीक है, नहीं आता है तो ठीक है, तब भी लगा देते हैं, क्योंकि इसमें निगेटिव मार्किंग होती नहीं है। निगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होती है, इसीलिए जो आ रहा है उसी को टिक कर देते हैं, ठीक है। लेकिन उम्मीद करिए पहले कि आप सही सही लगाएं, उसके बाद अगर आप पे नहीं आ रहा है तो आप तुक्का ज़रूर लगाएं, क्योंकि उसका भी क्या पता आपको बेनिफिट मिल ही जाए, ठीक है। पैसेज को अच्छे से रीड करिएगा, पैसेज को अच्छे से रीड करने के बाद उसमें से प्रश्न छांटिएगा और मतलब अंडरलाइन कर करके उसको ढूंढ लीजिएगा, क्योंकि वो चीज़ उतनी कठिन नहीं होती है, वहाँ हम आराम से कर सकते हैं। पैसेज से 4 से 5 प्रश्न आते हैं और 4 से 5 प्रश्न आपके मजबूती से मिल जाते हैं और वहाँ आपको पूरा मार्क्स मिल जाता है, क्योंकि पैसेज को सावधानी से पढ़िएगा। कुछ बच्चे पैसेज को जल्दबाजी में गड़बड़ कर जाते हैं और वहाँ उनके मार्क डिस्क्रीज हो जाते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ी सी जानकारी थी, हम आपको बता रहे हैं। अपनी पढ़ाई को अच्छे से रखिए, एक प्रैक्टिस सेट पर डे लगाइए, ज़्यादा नहीं, बस एक प्रैक्टिस सेट। एक प्रैक्टिस सेट से आपका ये हो जाएगा कि मान लो पर डे आपको 150 कुछ प्रश्न मिलेंगे, उसमें से मान लो आपके 110 आ रहे हैं, तो 40 प्रश्नों को ज़रूर देखिए कि ये 40 प्रश्न क्यों और कैसे हमारे गलत हुए, क्योंकि हमें सही तो देख लेते हैं लेकिन गलत को देखना भी ज़रूरी है, क्योंकि गलतियों से ही आदमी सीखता है, ठीक है।
तो आप अब इन दिनों में अच्छे से रिवीजन करिए, रिवाइज करिए, चीज़ों को देखिए। जब भी मन ना करे पढ़ने का तब थोड़ा सा रेस्ट ले लीजिए, बाद बाकी अपने पूरे टाइम पढ़ाई कीजिए, नाइट में पढ़ाई कीजिए, क्योंकि 6 से 7-8 घंटे की पढ़ाई आपके लिए यूपीटीटी निकालने में बहुत सहायक है। और ये न्यूज़ आपने देख ली है, आज यहाँ सेंटर हो जाएंगे और सेंटर डिस्ट्रिक्ट वाइज ही होंगे, ये बात मैं बता रहा हूँ, क्योंकि उतना ज़्यादा बच्चे नहीं हैं जिनके मार्क्स अच्छे हैं, उन्होंने अप्लाई नहीं किया है। ठीक है, मार्क्स आपके अच्छे आए, यही हमारी शुभकामना आपके साथ हैं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।